हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम SSC CHSL 2021 जो आपका मई जून 2022 में हुआ था उसमें number Analogy से पूछे हुए क्वेश्चन करेंगे। टोटल यहाँ पे 42 शिफ्ट हुई थी, जिसमें से मैं आपको 21 शिफ्ट में पूछे हुए number Analogy के क्वेश्चन कराऊंगा और 21 शिफ्ट में के पूछे हुए पार्ट 2 में कराऊंगा। आपने देखा होगा किसी किसी शिफ्ट में 3 से 4 क्वेश्चन भी number Analogy के पूछे गए हैं। तो यहाँ पे हम टोटल 32 क्वेश्चन करेंगे। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, दिए गए विकल्पों में उस विकल्प का चयन कीजिए जो पांचवी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली संख्या से संबंधित है और चौथी संख्या तीसरी संख्या से संबंधित है। इसी तरीके से आगे भी आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। यानी कि analogy का मतलब क्या होता है, समानता। तो यहाँ पे आपको देखना है कि पहला दूसरा जिस प्रकार से आपस में रिलेटेड है उसी तरीके से आपको यहाँ पे बताना है कि 9 किस तरीके से रिलेटेड होगा। मैंने पहले भी आपको बताया कि आप किस तरीके से यहाँ पे देखते हैं, आप प्राइम नंबर देखते हैं, फिर उसके बाद आप क्यूब स्क्वायर देख सकते हैं, फिर उसके बाद आप मल्टीप्लाई करके नंबर तक पहुँच सकते हैं, ठीक है। फिर आप ये भी देख सकते हैं, डिजिट सम करके भी आप देख सकते हैं। तो ये सारे लॉजिक होते हैं और आप ज़्यादातर देखोगे क्यूब स्क्वायर में ही आपको ज़्यादातर यहाँ पे आपको दिखेगा और मल्टीप्लाई करके भी आप नंबर तक जा सकते हैं। तो शुरू करते हैं। आगे जो भी क्वेश्चन आएंगे आपको पहले खुद से ज़रूर करना है। जैसे ये आपके सामने क्वेश्चन है तो इसे आपको पहले खुद से ज़रूर करना है, ठीक है। मैं ये समझ रहा हूँ कि आप सबसे पहले खुद से सॉल्व कर रहे हैं, तो आप सभी ने ये सॉल्व कर लिया होगा। अब मैं यहाँ पर आपको इसका लॉजिक बताता हूँ। जैसा कि आप देख रहे होंगे 3 18 है, तो आप ये बोल सकते हैं कि अगर मैं 3 को 6 से मल्टीप्लाई करूँ तो मुझे 18 मिल जाएगा, लेकिन क्या 6 से मल्टीप्लाई करने में यहाँ भी आपको 100 मिल रहा है? नहीं मिल रहा है। तो इस तरीके से आप ये लॉजिक नहीं होगा। फिर आपको देखना है दोनों में आपका सेम लॉजिक होना चाहिए। तो यहाँ पे आप और क्या देख सकते हैं, आप ये देख सकते हैं। अब मैंने आपको बताया स्क्वायर क्यूब के बारे में आपको जरूर सोचना है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे 3 का क्यूब करते हैं और माइनस तीन का स्क्वायर करते हैं तो आप देखोगे 3 का क्यूब कितना होता है, 27 होता है, 3 का स्क्वायर कितना होता है, 9 होता है। तो 27 में से 9 आप माइनस करेंगे आपको क्या मिल जाएगा, 18 मिल जाएगा। इसी तरीके से जो पैटर्न हमने यहाँ लगाया वही पैटर्न आप यहाँ लगाते हैं, ठीक है। 5 का क्यूब करते हैं, पहले वाले का क्यूब, और फिर 5 का स्क्वायर माइनस करते हैं तो आप देखेंगे 5 का क्यूब कितना होता है, 125, और 5 का स्क्वायर यहाँ पे माइनस करते हैं तो 25 आपको कितना मिल जाता है, 100 मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं सेम पैटर्न में आपका ये भी हो गया। तो अब आपको यहाँ पे करना है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 9 का क्यूब होगा और माइनस नाइन का स्क्वायर होगा। तो 9 का क्यूब कितना होता है, 729 होता है, और 9 का स्क्वायर कितना होता है, 81 होता है। तो 729 में से 81 माइनस करेंगे तो आपको 9 में से 1 8, यहाँ पे आप देखेंगे 12 में से 8 4 हो जाएगा और यहाँ पे 6 आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 648 हो जाएगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है। तो आपने देखा होगा किस तरीके से हमने ये क्वेश्चन किए। तो आगे भी मैं आपको कई सारे टॉपिक कराऊंगा, जैसे मिसिंग नंबर हो गया आपका, इसके बाद number Analogy ये हो ही गया, इसका पार्ट टू भी आएगा। ऑड वन आउट के भी क्वेश्चन करा दूंगा जिसमें आपका लॉजिक पूछे जाते हैं, ठीक है, वही क्वेश्चन ज़्यादा वहाँ पे चैलेंज करते हैं, बाकी तो आसान क्वेश्चन ही आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कैसे करना है, सेम है यहाँ पे क्वेश्चन में आप देख सकते हैं, select the option that is related to the fifth number in the same way as the second number is related to the first number and the fourth number is related to the third number. यानी कि यहाँ पे जो आपस में रिलेशनशिप है वही रिलेशनशिप आपको यहाँ भी बताना है, ठीक है। इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ कि यहाँ पे अभी तक मैं आपको काफ़ी टाइम से वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ। सीजीएल में मैंने आपको प्री वीडियो प्रोवाइड की थी, उसके बाद सीजीएल के बाद सीएचएसएल के लिए की थी, और काफ़ी सारे टॉपिक मैंने आपको प्रोवाइड किए हैं। जो भी लेटेस्ट क्वेश्चन आते हैं वो मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। तो यहाँ पे आपने देखा होगा कि मेरा कोई ऐसा पेड कोर्स नहीं है, क्योंकि आपको भी पता है जो भी चीज़ अगर यहाँ पे कुछ कमाना चाहता है टीचर तो वो आपका पेड कोर्स से ही कमा सकता है। लेकिन पेड कोर्स लाने के लिए भी मुझे काफ़ी रिक्वायरमेंट है, काफ़ी चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है जो कि मेरे पास अभी है नहीं। तो यहाँ पे मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आप कुछ फाइनेंशियली भी मुझे सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। आपसे किसी से ज़बरदस्ती नहीं है, जो चाहता है, ठीक है, जो जितना भी कर सकता है, क्योंकि अभी तक जिसको भी फ़ायदा हुआ है, क्योंकि काफ़ी सारा मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है। अगर जिसको भी लगता है कि वो कुछ सपोर्ट कर सकता है तो सपोर्ट ज़रूर करे। कैसे करना है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका नंबर है, ठीक है। इस नंबर पे आप कर सकते हैं या आप चाहें तो यहाँ पे स्कैन करके भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पे यूपीआई आईडी भी मिल जाएगी, आप देख सकते हैं ये यूपीआई आईडी है, या आप किसी भी ऐप से करें तो ये नंबर पे आप कर सकते हैं, ठीक है। आपसे जितना भी हो सके आप करें, किसी से ज़बरदस्ती नहीं है। जिसको भी फ़ायदा हुआ है, ठीक है, इतनी सारी वीडियो प्रोवाइड मैंने की है लेटेस्ट क्वेश्चन की, अगर फ़ायदा हुआ है तो आप कर सकते हैं, किसी से ज़ोर ज़बरदस्ती है नहीं। फिर भी मैं चाहूँगा कि कई लोग सपोर्ट करें, क्योंकि काफ़ी टाइम से मैं आपको फ्रीली आपको पढ़ाते हुए आ रहा हूँ, ठीक है। इसमें मेरा कोई अभी तक ऐसा कुछ फाइनेंशियली फ़ायदा नहीं हुआ है, तो मैं भी चाहता हूँ कि आगे अगर मैं भी कुछ करूँ तो आप कुछ सपोर्ट करें, ठीक है। तो आपसे उम्मीद है कि आप कुछ करेंगे, जिसके पास है जो कर सकता है वही करना। क्वेश्चन शुरू करते हैं। तो इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे, जैसे कि मैंने पहले ही बताया, जैसे बावन यहाँ पे पाँच है तो मैंने आपको बताया कि आपको हमेशा स्क्वायर के बारे में हमेशा सोचना है। अब आप देखो बावन रेशियो पाँच है, आप ये सोच सकते हैं कि मल्टीप्लाई करके जा सकते हैं। इससे पहले एक बार आप स्क्वायर के बारे में सोचेंगे तो यहाँ पे पैटर्न क्या है, अगर हम पाँच का स्क्वायर करते तो आपको कितना मिलता है, पच्चीस। पच्चीस का डबल करेंगे तो पचास मिल जाएगा, और उसमें दो ऐड करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, फिफ्टी टू मिल जाएगा। अब जो पैटर्न हमने यहाँ पे लगाया वही सेम पैटर्न आपको यहाँ भी लगाना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे सात का स्क्वायर करते तो आपको कितना मिलेगा, फोर्टी नाइन मिलेगा। फोर्टी नाइन का आप डबल करेंगे तो नाइन्टी एट मिलेगा, और उसमें दो ऐड कर देंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, हंड्रेड मिल जाएगा। तो आपने देखा सेम पैटर्न से यहाँ भी आ गया। तो अब एक को आपको करना है तो आप चाहे तो यहाँ पे x मान के कर लीजिए, या आपको x मानने की ज़रूरत नहीं, आप सीधे सीधे देखें कि यहाँ पे 9 होना चाहिए, 9 का स्क्वायर करेंगे इक्यासी होगा, उसका डबल करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा एक सौ बासठ, उसमें दो ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा एक सौ चौंसठ हो जाएगा। या आप x मान के कर लें, ठीक है। स्टेप क्या हो जाएगा, x मान के करेंगे तो आप कहेंगे कि x का स्क्वायर करना है, फिर इसका डबल करना है और इसमें दो ऐड करना है, तो हमें क्या मिलना चाहिए 164 मिलना चाहिए। तो यहाँ से आप देखें इसे सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा एक सौ बासठ हो जाएगा और एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा 81 आएगा और एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी 9 आ जाएगी, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन होगा, ठीक है। सभी को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप देख रहे होंगे स्क्वायर क्यूब का यूज ज़्यादातर आपको ज़्यादा क्वेश्चन में दिखेगा। तो आप देखो यहाँ पे चार का पच्चीस है, तो आप सीधे सीधे स्क्वायर दिख रहा है तो आप सीधे यहाँ पे बोल सकते हैं कि या तो आप ऐसे बोल दें कि पच्चीस का अंडर रूट करें तो आपको कितना मिलेगा पाँच, पाँच में से एक माइनस कर दे तो हमें चार मिल जाएगा, ठीक है। इस तरीके से बोलेंगे तो यहाँ पे चौंसठ का अंडर रूट करेंगे तो आपको क्या मिलेगा आठ मिलेगा, आठ में से एक माइनस करेंगे तो सेवन मिल जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। इसी तरीके से आप दो सौ पच्चीस का अंडर रूट करेंगे पंद्रह, पंद्रह में से एक माइनस करेंगे चौदह मिल जाएगा। या आप रिवर्स डायरेक्शन में भी जा सकते हैं, आप ये बोल सकते हैं चार में एक ऐड करें तो पाँच आएगा और इसका स्क्वायर कर दे तो हमें पच्चीस मिलेगा। इसी तरीके से यहाँ पे सात होगा, सात में एक ऐड करेंगे तो आठ, आठ का स्क्वायर चौंसठ। इसमें कुछ ऐसा है नहीं, सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इस क्वेश्चन को देखें, दस का जीरो है, बारह का आपको बताना है, सोलह का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर डिजिट आपको दिख रही होगी तो आप कहें कि अगर हम दोनों डिजिट को आपस में मल्टीप्लाई कर दें तो हमें जीरो मिल जाएगा। इसमें हमने देखा, यहाँ पे आप देखेंगे अगर हम दोनों डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे एक और छः को तो हमें छः मिल रहा है, जबकि हमें तीन चाहिए, तो इसका मतलब ये पैटर्न नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपको तीन चाहिए तो आप इसे दो से डिवाइड कर देंगे तो आपको कितना आ जाएगा दो तीन आ जाएगा, और यहाँ भी आप दो से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आपको जीरो मिल जाएगा। तो आपका ये पैटर्न बन गया। पैटर्न क्या बना, दोनों डिजिट को आपस में मल्टीप्लाई किया और मल्टीप्लाई करके उसे दो से डिवाइड कर दिया तो हमें सेकेंड नंबर मिल गया। इसी तरीके से बारह को आप क्या करेंगे, डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे एक और दो को दो आएगा और इसे दो से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा एक आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। या आप ऐसे भी सोच सकते हैं, अगर आपको जीरो लाना है तो आप ये भी बोल सकते हैं, जीरो लाने के लिए आप ये कहेंगे कि दस को दो से डिवाइड किया पाँच आया, पाँच में से पाँच माइनस कर दिया तो जीरो आ गया। आप सेम प्रोसेस यहाँ भी होनी चाहिए। सोलह को हमने डिवाइड किया दो से आठ आया, अब हमने माइनस कितना करना है पाँच, ठीक है, सेम प्रोसेस, आठ में से पाँच माइनस किया तो तीन आ गया। तो यही हम यहाँ पर भी करेंगे, बारह का हाफ करेंगे छः आएगा और छः से कितना माइनस करेंगे पाँच, सब जगह पाँच माइनस किया तो यहाँ भी पाँच माइनस करेंगे तो आपका वन आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है, सभी को समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें सोलह का 69 है, चौबीस का आपको बताना है, इकतीस का एक सौ चवालीस है। अब आप देखें यहाँ पे गैप तो आपको दिख नहीं रहा है, आप ये कह सकते हैं सोलह स्क्वायर है चार का, लेकिन यहाँ नहीं है। अब आपको नंबर के नज़दीक जाना है, तो नंबर के नज़दीक किस तरीके से जा सकते हैं, आप ये बोल सकते हैं सोलह चक्को चौंसठ, फिर आपको चौंसठ में पाँच जोड़ना पड़ेगा। फिर आप ये भी देख सकते हैं कि पाँच कैसे आया, उसमें भी पैटर्न लगा सकते हैं। आपने एक बार ये देख लिया कि सोलह चक्को चौंसठ प्लस पाँच किया, लेकिन आपको इकतीस चक्को करेंगे चार एकम चार, चार तीन बारह, एक सौ चौबीस आता है। तो एक सौ चौबीस में पाँच जोड़ने में तो हमें एक सौ चौवालीस नहीं मिल रहा है। तो आप एक नंबर आगे से मल्टीप्लाई करके घटा के भी देख सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर ये देख सकते हैं सोलह को अगर हम पाँच से मल्टीप्लाई करें तो सोलह पंचे अस्सी होता है और यहाँ से 11 माइनस कर दे तो हमें क्या मिल जाता है, 69 मिल जाता है। इसी तरह आप यहाँ भी देखेंगे 31 को हम 5 से मल्टीप्लाई करते तो कितना आता है, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, और यहाँ से 11 माइनस करते तो हमें कितना मिलता है, 144 मिलता है। इसी तरीके से आप यहाँ भी देखेंगे 24 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, पाँच चक्को बीस, दो पाँच दूनी दस, दो बारह, एक सौ बीस, और इसमें से 11 माइनस करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, 109, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। या आप ऐसे भी सोच सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया, आपने कहा कि सोलह चक्को चौंसठ हुआ, ठीक है, और इसमें हमने क्या ऐड कर दिया, पाँच ऐड कर दिया, तो हमें क्या मिला, हमें 69 मिला, ठीक है। और आगे आप देखोगे 31 को आप चार से मल्टीप्लाई करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे कितना है, चार एकम चार और चार तिया बारह, एक सौ चौबीस। अब हमें एक सौ चौवालीस में जाना है तो यहाँ पे कितना प्लस करना पड़ेगा, तो आप यहाँ पे कहेंगे बीस प्लस करना पड़ेगा तो हमें एक सौ चौवालीस मिलेगा। अब आपको ये देखना है पाँच और बीस कैसे आया, इसमें सेम पैटर्न होना चाहिए। अगर आप देखें ये पाँच कैसे आया, अगर सोलह में से आप इलेवन माइनस कर दे तो आपको पाँच मिलेगा, यानी कि इस नंबर से इलेवन। तो यहाँ भी आप देखो बीस कैसे आया, इकतीस में से आप इलेवन माइनस कर देंगे तो आपको बीस मिल जाएगा। ऐसे भी आप सोच सकते हैं, सोचने के तरीके अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन आप इस तरीके से सोचें। ऐसे ही आप चौबीस को अगर चार से करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, चार चौको सोलह की छः, एक चार दूनी आठ एक नौ, छियानबे मिल गया। और अब आपको पता है कि यहाँ पे ऐड कितना करना है हमने, चौबीस में से इलेवन माइनस करके, ठीक है। तो चौबीस में से इलेवन माइनस करोगे तो आपको कितना आएगा, चार में से एक तीन, दो में से तेरह आएगा। तो तेरह ऐड करोगे तो यहाँ पे आपको कितना मिल जाएगा, छः तीन नौ, नौ एक दस, एक सौ नौ मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये भी सेम पैटर्न है, बस आपको सोचना पड़ेगा यहाँ पे, लेकिन मैं ये कहूँगा कि आप इस तरीके से सोचेंगे तो आसानी से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब देखो नौ का दो सौ सत्तर है, पंद्रह का चार सौ पचास है, तेरह को आपको बताना है। तो सबसे पहले आपकी नज़र में यही आएगा, सीधे सीधे मल्टीप्लाई करके आप देख सकते हैं। अगर आप नौ को तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ तिया सत्ताईस। तो आप देखेंगे यहाँ पे नौ को तीस से मल्टीप्लाई करते हैं तो आप देखेंगे दो सौ सत्तर है। अब पंद्रह को यहाँ पे तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देखोगे पंद्रह तिया पैंतालीस, चार सौ पचास है, सिंपल है। तो इसे भी तीस से मल्टीप्लाई कर दो तो तेरह तिया उनचालीस हो जाएगा, तीन सौ नब्बे इसका आंसर होगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे करें चौदह का इक्कीस है, चौंतीस का बताना है, सैंतालीस का सतासी है। तो यहाँ पे आप देखें कैसे जा सकते हैं। अगर आपको नंबर के नज़दीक जाना है तो आप नंबर के नज़दीक कैसे जाएंगे, आप देखोगे चौदह दूनी अट्ठाईस आप देख सकते हो, इसके बीच में सात का गैप है, लेकिन यहाँ सात का गैप नहीं है, तो इसका मतलब ऐसे नहीं होगा, तो आप मल्टीप्लाई करके जा सकते हो। तो आप देखोगे अगर चौदह दूनी अट्ठाईस होता है, अट्ठाईस में से आप सात माइनस करेंगे तो आपको कितना मिल जाता है, इक्कीस मिल जाता है। इसी तरह आप सैंतालीस को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कितना होता है, दो सत्ते चौदह, यहाँ पे सैंतालीस दूनी चौरानबे होता है, चौरानबे में से सात माइनस करेंगे तो आपको एट्टी सेवन मिल गया। तो ये पैटर्न में आप देख सकते हो दोनों में सही आ रहा है। तो यहाँ पे आप करके देखेंगे चौंतीस का डबल करेंगे तो चौंतीस का डबल कितना होता है, माइनस सेवन, तो चौंतीस का डबल आपका सिक्सटी एट होता है। इसमें से सात माइनस करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, सिक्सटी वन, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, सभी को समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखो, इसे आप करो पाँच का चौदह है, बारह का आपको बताना है, सत्रह का छियासी है। तो आप कैसे जा सकते हैं, ठीक है, आप ये सोच सकते हैं पाँच तिया पंद्रह माइनस एक होगा, लेकिन सत्रह तिया इक्यावन होता है, तो नंबर आपका बड़ा है तो यहाँ पे माइनस नहीं हो रहा, सेम पैटर्न नहीं हो रहा है। फिर आप देख सकते हैं और किसी से मल्टीप्लाई करके आप देख सकते हैं, जैसे पाँच पच्चे पच्चीस होगा, ठीक है, पाँच चक्को बीस में से माइनस करेंगे तो आपका कितना, छः माइनस करेंगे, लेकिन यहाँ पे सत्रह चक्को अड़सठ, यहाँ पे छियासी में प्लस करना पड़ रहा है तो यहाँ पे माइनस। तो आप देखो कि दोनों में माइनस करना पड़े उस संख्या से मल्टीप्लाई करो। ठीक है, आप देखोगे किससे कर सकते हो, पाँच छक्का तीस, अगर पाँच को छः से मल्टीप्लाई करते हो तो पाँच छक्का तीस आता है, तीस में से सोलह माइनस करते हो तो आपको चौदह मिल जाता है। इसी तरह आप यहाँ पे देखोगे सत्रह सत्रह छक्का कितना होता है, सत्रह छक्का आपका होता है एक सौ आठ, एक सौ आठ में से आप कितना माइनस करोगे, सत्रह छक्का एक सौ दो होता है, एक सौ दो में से आप सोलह माइनस करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, छियासी मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो इस पैटर्न में आपको मिल रहा है। तो यहाँ भी आप देखोगे बारह को छः से मल्टीप्लाई कर दो, बारह छक बहत्तर, बहत्तर में से आप सोलह माइनस कर दोगे तो आपको कितना मिल जाएगा, बारह में से छः, छः में से एक पाँच, छप्पन मिल जाएगा। तो छप्पन आपका आंसर हो जाएगा। तो ऐसे ही आपको देखना है, आप खुद से ज़रूर करना। आप हो सकता है कि इससे अलग पैटर्न भी वहाँ पे निकाल सकते हैं, ठीक है, आप इससे आसान भी कर सकते हैं। तो आपको खुद से ज़रूर सॉल्व करना है। तो ऐसे ही आपको नंबर के नज़दीक जाना है, आपको नंबर के फैक्टर भी देखते हैं। कहीं कहीं पर ऐसा भी होगा अगर आप फैक्टर देखें तो फैक्टर से भी आप आसानी से कर लेंगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, उन्नीस का अस्सी है, तेईस का आपको छियानबे है, सोलह को आपको बताना है। अब जैसे ही आपने देखा यहाँ पे अस्सी है तो मेरे दिमाग में ये आ सकता है कि बीस चक्को अस्सी होता है, होता है, ठीक है, फैक्टर आपको देखना है, बीस चक्को अस्सी होता है तो मैं ये सोचूंगा कि मेरे पास बीस और चार कैसे आएगा। तो मैं ये देखूंगा कि उन्नीस में एक ऐड कर दूँ, बीस आ जाएगा, इसे चार से मल्टीप्लाई कर दूँ तो मुझे सेकेंड नंबर अस्सी मिल गया। अब यही पैटर्न मैं यहाँ पे लगाऊंगा, तेईस में एक ऐड करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, चौबीस आएगा, चौबीस को चार से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। तो सेम यहाँ पे करूंगा, सोलह को मैं यहाँ पे सोलह में एक ऐड करूंगा सत्रह आएगा, सत्रह को चार से मल्टीप्लाई करूंगा तो सत्रह चक्को अड़सठ आ गया। तो आप देख सकते हैं तीनों में सेम पैटर्न है, ये इसका आंसर हो जाएगा। या आप ऐसे सोचते हैं, आपने सोचा ये नहीं सोचा, तो आपको नंबर के नज़दीक जाना है। नंबर के नज़दीक कैसे जाओगे, मल्टीप्लाई करके। तो आप ये भी बोल सकते हो अगर उन्नीस को मैं चार से मल्टीप्लाई करता हूँ तो उन्नीस चक्को कितना होता है, छिहत्तर होता है, छिहत्तर में मैं चार जोड़ देता हूँ तो मुझे अस्सी मिल जाता है। इसी तरह आप कहोगे यहाँ पे तेईस चक तेईस चक्को कितना होता है, तेईस चक्को आप कहोगे यहाँ पे कितना होगा, बयानब्बे होगा, बयानब्बे में चार जोड़ूंगा तो मुझे छियानब्बे मिल जाएगा। तो ऐसे ही मैं यहाँ पे करूँगा, सोलह चक्को चौंसठ होता है, चौंसठ में चार जोड़ दूंगा कितना आ जाएगा, अड़सठ आ जाएगा। ऐसे भी आप सोच सकते हैं, बात एक ही है, बस सोचने के तरीके अलग अलग हैं, ठीक है। यहाँ पे हम पहले ऐड कर ले रहे हैं, यहाँ पे हम पहले मल्टीप्लाई कर रहे हैं फिर ऐड कर ले रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट देखो चौदह का इक्कीस है, छः का नौ है, आपको बारह का बताना है। तो इसे बताएं आप कैसे करेंगे, ठीक है। यहाँ पे अगर आप गैप देखोगे तो आप ये बोल सकते हो चौदह में कितना ऐड कर रहे हैं, सात ऐड कर रहे हैं तो इक्कीस मिल रहा है। तो आप ये बोल सकते हो कि ये चौदह का हाफ है, ठीक है, चौदह का हाफ है। इसी तरह आप देखो छः से नौ क्या है, छः में कितना है ऐड कर रहे हैं, तीन, तो छः का हाफ ऐड कर रहे हैं तो हमें नौ मिल जा रहा है। तो यहाँ पर भी यही होगा, बारह से बारह का हाफ ऐड करेंगे, बारह का हाफ छः होता है, तो बारह में छः ऐड करेंगे तो अठारह आ जाएगा। ये इसका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, ठीक है, सभी को समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखें, इसे करें खुद से ज़रूर करें, ठीक है। चौबीस का एक सौ सैंतीस है, चौदह को आपको बताना है, अठारह को यहाँ पे एक सौ एक लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखें अगर स्क्वायर के आसपास अगर नंबर के नज़दीक जाना है तो आप कैसे जा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखें अगर 24 को 6 से मल्टीप्लाई करते हो तो आप देखोगे 24 छक्का कितना होता है, 144 होता है। 144 में से 7 माइनस करेंगे तो आपको 137 मिल गया। इसी तरह आप देखोगे 18 छक्का कितना होता है, 108 होता है। इसमें देख रहे हैं सेम पैटर्न होना चाहिए, 108 में से आप 7 माइनस करोगे तो आपको 101 मिल गया। और यहाँ पर भी आप क्या करोगे, चौदह चौछक चौरासी, चौरासी में से सात माइनस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, सेवेंटी सेवन मिलेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेवेंटी सेवन होगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें अब आठ का पाँच सौ सोलह है, ये पाँच सौ सोलह देखते ही आपके स्क्वायर क्यूब समझ में आ जाना चाहिए। अब आपको पता है आठ का क्यूब कितना होता है, आठ का क्यूब पाँच सौ बारह होता है। पाँच सौ बारह में अगर हम चार ऐड करते तो आपको क्या मिलता है, पाँच सौ सोलह मिलता है। अब इसी तरीके से यहाँ भी आपको देखना है छः का क्यूब, छः का क्यूब कितना होता है, दो सौ सोलह। दो सौ सोलह में तीन ऐड करते तो आपको कितना मिल जाता है, दो सौ उन्नीस। अब आप देखोगे यहाँ चार ऐड किया, यहाँ तीन ऐड किया, तो ये चार और तीन कैसे ऐड किया, यहाँ पे क्या पैटर्न होगा, यहाँ पे जो है आठ का हाफ ऐड किया है और यहाँ पे छः का हाफ ऐड किया है, ठीक है, ये बात समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पे क्या करेंगे, चार का क्यूब कितना होता है, चार का क्यूब होता है चौंसठ, और इसमें हमने क्या ऐड करना है, चार का हाफ, पैटर्न ये है। तो चौंसठ में दो ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, छियासठ आ जाएगा। आपका आंसर क्या होगा, थर्ड ऑप्शन होगा सिक्सटी सिक्स, ठीक है, सभी को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। काफ़ी सारे क्वेश्चन है, एक शिफ्ट में दो से तीन क्वेश्चन भी पूछे गए हैं। इस क्वेश्चन को करेंगे, सात सौ छियासी का सात है, छः सौ पैंतालीस का पाँच है, दो सौ बयासी का बताना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सात सौ छियासी, एक बार डिजिट सम करके आप देख सकते हैं। अगर हम यहाँ पे देखेंगे आठ छः चौदह, चौदह सात इक्कीस, इक्कीस आता है, इसका वन थर्ड कर दे तो यहाँ पे सेवन मिल जाता है। सेम यहाँ पे करके देखेंगे छः चार दस, छः चार दस पाँच पंद्रह, पंद्रह का वन थर्ड कर दे तो सेकंड नंबर मिल गया पाँच, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे हम कर सकते हैं आठ दो दस, दस दो बारह आ गया, बारह का वन थर्ड करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन चक्को बारह, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन चार आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट देखें, 9 का 109 है, 7 का 71 है, 13 का आपको बताना है, ठीक है। तो कैसे आप करेंगे, आप ये सोच सकते हैं, या तो आप नंबर के नज़दीक भी जा सकते हैं या आप स्क्वायर करके भी सोच सकते हैं। जैसे 109 जो है वो आपका 10 के स्क्वायर के आसपास है, तो मैं ये बोल सकता हूँ कि अगर मैं 9 में 1 जोड़ दूँ, इसमें रिलेशन बता रहा हूँ, 9 में 1 जोड़ दूँ तो आपका कितना आएगा, 10 आएगा। 10 का स्क्वायर और प्लस यही नंबर ऐड कर दूँ, 9 ही ऐड कर दूँ तो मुझे क्या मिल जाता है, 109 मिल जाता है। समझ में आया? तो सेम प्रोसेस में 7 से 71 में करूँगा। 7 में 1 जोड़ा कितना आया, 8 आया, 8 का स्क्वायर चौंसठ, चौंसठ में क्या ऐड करूँ, वही नंबर 7, 7 ऐड करूँ तो क्या मिल जाएगा, 71 मिल गया। तो आप देखो सेम पैटर्न में है, किस तरीके से पैटर्न है समझा दिया। अब आपको क्या करना है, 13 में 1 जोड़ना है, 13 में 1 जोड़ा 14 आया, 14 का स्क्वायर कितना हुआ 196, 196 में कौन सा नंबर जोड़ना है, वही नंबर 13, 13 जोड़ दिया। तो आप देखोगे 196 में 13 आप जोड़ोगे तो आपको कितना मिलेगा, 6 3 9 19 1 20, 209 मिल गया, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। सभी को समझ में आया किस तरीके से आपने किया। अब आप देखो जैसे मैंने आपको बताया नंबर के नज़दीक भी आप जाने की सोच सकते हो, किस तरीके से आप सोचोगे, ठीक है। यहाँ पे आप बता दूं, ठीक है। अब जैसे 109 है, वैसे तो आप स्क्वायर करके देखेंगे तो ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा, इसी तरीके से होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो नंबर के नज़दीक कैसे जाओगे, आप ये बोलोगे 12 नंबर 108 होता है, 9 को 12 से मल्टीप्लाई करूँ तो 108 मिला और 108 में 1 जोड़ूँ तो मुझे 109 मिल गया, ठीक है। इसी तरह आप देखो 7 को आप किससे मल्टीप्लाई करोगे, 7 को 12 से मल्टीप्लाई करोगे तो बारह सत्ते चौरासी हो जाता है। तो ये पैटर्न नहीं होगा कि हमने 12 से ही मल्टीप्लाई किया। अब और क्या हो सकता है, आप ये कह सकते हो कि 12 से मल्टीप्लाई इसलिए किया कि 9 में हमने प्लस तीन ऐड किया है। तो इसी तरह 7 में हम प्लस तीन ऐड करेंगे 10 होगा, 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 10 सत्ते सत्तर, सत्तर प्लस एक इकहत्तर हो जाएगा, ऐसे बोल लो। और यहाँ पे 13 में एक, 13 से 3 ऐड करेंगे तो 13 3 16 होगा और 16 और 13 को आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा, 208 होगा। 208 में 1 जोड़ोगे तो 209 मिल जाएगा। ऐसे भी आप सोच सकते हो, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। सभी को समझ में आ रहा होगा कैसे आप सोच सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखो ये तो सिंपल है, 8 का क्यूब है, ये आपका 18 का क्यूब है, तो ये आपका किसका हो जाएगा, 12 का क्यूब हो जाएगा। 12 का क्यूब 1728 होता है, तो थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप देखो 375 है, 592 है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इनके बीच में गैप देख सकते हो कि इनके बीच में गैप कितने का है। आप देखोगे, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन में आप स्क्वायर क्यूब भी देख सकते हो, लेकिन मैं आपको कहूँगा कि आप गैप भी एक बार ज़रूर देखें। आप देखोगे 375 से ये सारे टाइप जो मैं आपको बता रहा हूँ ना पहले भी पूछे गए हैं। 592, अब इसके बीच में गैप कितना है आप देखोगे, यहाँ पे गैप आपको मिलेगा 12 में से 5 आपका 7 हो गया, ठीक है, 8 में से 7 आपका 1 हो जाएगा, और यहाँ पे पाँच में से तीन दो, दो सौ सत्रह का गैप है, अगर आप दो सौ सत्रह ऐड करते हो तो आपको पाँच सौ बयानबे मिलता है। सेम आप देखोगे चार सौ तेईस से अगर आपको छः सौ चालीस जाना है तो यहाँ भी आप देखोगे दो सौ सत्रह ऐड करते हो तो आपको क्या मिलेगा, सात तीन दस, दो एक दो एक तीन एक चार और आपका चार दो छः, दो सौ सत्रह ऐड करने में छः सौ चालीस मिल गया। तो यही पैटर्न आप नौ एक सौ अट्ठानबे में लगाओगे, यहाँ पे दो सौ सत्रह ऐड करोगे तो आपको कितना मिल जाएगा, सात सात चौदह एक पंद्रह की पाँच, ठीक है, पाँच एक ही है तो चार सौ पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये पैटर्न आपको ज़रूर ध्यान में रखना है, क्योंकि हमेशा आदमी स्क्वायर क्यूब इसी टाइप में घूमते रहता है तो ये ध्यान में नहीं आता है, तो आपको एक गैप वाला हमेशा देखना है, गैप वाले भी कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे आप देखोगे इसे कैसे करना है, छप्पन से दो सौ सत्रह जाना है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं देख सकता हूँ अगर नंबर के नज़दीक जाऊँगा तो नंबर के नज़दीक जाके देख लेता हूँ, अगर छप्पन को मैं चार से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मुझे कितना मिलेगा, छः चक्को चौबीस की चार दो, पाँच चक्को बीस दो बाईस, दो सौ चौबीस, और यहाँ से माइनस सात कर लेता हूँ तो दो सौ सत्रह मिल जाता है, इस तरीके से बोल सकता हूँ। ठीक है, और सेम यहाँ पे सेवेंटी थ्री को चार से मल्टीप्लाई करूँगा तो चार तिया बारह की दो हासिल एक, सात चक्को अट्ठाईस एक उनतीस, दो सौ बयानबे, दो सौ बयानबे में से मैं सात माइनस करूँगा तो मुझे कितना मिलेगा, दो सौ पिचासी मिल गया। ठीक है, तो ये नंबर के नज़दीक इसी तरीके से आप जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अड़तीस को आप चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका कितना आएगा, आठ चक्को बत्तीस की दो, तीन चार तिया बारह, बारह और तीन पंद्रह, एक सौ बावन आ गया। एक सौ बावन में से सात माइनस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, वन फोर्टी फाइव मिलेगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है सात का एक सौ पाँच है, नौ का एक सौ तिरपन है और आपको तेरह का बताना है। तो और कैसे जाओगे, सात से एक सौ पाँच के नज़दीक जाना है तो आप कैसे जा सकते हो। ठीक है, यहाँ पे मुझे सीधे सीधे इसके फैक्टर पता है, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच होता है, अगर मैं सात को पंद्रह से मल्टीप्लाई करूँ तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच मिल जाता है। इसी तरह आप देखोगे नौ सत्रह नम्मा एक सौ तिरपन होता है। ठीक है, सत्रह को अब आप देखोगे इसमें पैटर्न क्या है, आप देखोगे यहाँ पे सात से पंद्रह क्यों लिखा है, प्लस आठ करके मल्टीप्लाई कर लिया, और यहाँ भी आप देखोगे सत्रह से मल्टीप्लाई क्यों किया, प्लस आठ करके मल्टीप्लाई किया, नौ आठ सत्रह। तो यहाँ भी मैं यही करूँगा, तेरह को किससे मल्टीप्लाई करूँगा, तेरह में प्लस आठ करके, तेरह में प्लस आठ करूँगा तो कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। तो इक्कीस से मल्टीप्लाई करूँगा, तेरह एकम तेरह तीन एक, तेरह दूनी छब्बीस और एक सत्ताईस, दो सौ तिहत्तर आ जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये पैटर्न यहाँ पे। ठीक है, फैक्टर करके आपको ज़रूर देखना है तो आसानी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो चार का अस्सी है, सात का तीन सौ बयानबे है, पाँच का आपको बताना है। ठीक है, तो चार का अस्सी है तो चार है अस्सी है। ठीक है, एक तो ये हो सकता है बीस चक्को अस्सी हो जाएगा, लेकिन यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे बीस से तो तीन सौ बयानबे नहीं मिलेगा। फिर स्क्वायर क्यूब मैंने आपको हमेशा ध्यान में रखना है, चार आपके पास है, अगर आप देखते हो चार का क्यूब प्लस चार का स्क्वायर करें तो चार का क्यूब चौंसठ होता है और चार का स्क्वायर सोलह होता है, तो मुझे क्या मिल जाएगा, अस्सी मिल जाएगा। इसी तरीके से मैं यहाँ पे करके देखूँ क्योंकि बड़ा नंबर है, सात का क्यूब प्लस सात का स्क्वायर, ठीक है, बड़े नंबर पे जाने में मैंने आपको बताया किस तरीके से आप जाएंगे स्क्वायर क्यूब मल्टीप्लाई करके। सात का क्यूब कितना हो जाएगा, तीन सौ तैंतालीस हो जाएगा, प्लस सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन, नौ तीन बारह हो गया, चार चार आठ एक नौ और तीन, तीन सौ बयानब्बे आ गया। तो आप देख सकते हो पैटर्न आपका क्या है। तो सेम पैटर्न यहाँ पे लगाओगे, पाँच का क्यूब प्लस पाँच का स्क्वायर, पाँच का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव हो जाता है, पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाता है, तो कितना आ जाएगा, वन फिफ्टी आ जाएगा, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन होगा, फोर्थ ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें, सात का अट्ठावन है, बारह का एक सौ तिरपन है, तो कैसे हो सकता है, यहाँ पे सात का स्क्वायर करके देख सकते हैं, ठीक है। क्या आप सात का स्क्वायर हम करेंगे, सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है, फोर्टी नाइन में नाइन ऐड कर देंगे तो हमें फिफ्टी एट मिल जाएगा। इसी तरीके से बारह का स्क्वायर करेंगे, बारह का स्क्वायर कितना होता है, बारह का स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर होता है, इसमें नाइन ऐड करेंगे तो आपका वन फिफ्टी थ्री मिल गया, सिंपल है, ठीक है, स्क्वायर प्लस नाइन है। तो यहाँ पे तीन सौ सत्तर है, तो या तो आप एक्स मान के कर लीजिए या आपको एक्स मानने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता है तीन सौ सत्तर के नज़दीक किसका स्क्वायर होता है, उन्नीस का स्क्वायर होता है। उन्नीस का स्क्वायर कितना होता है, तीन सौ इकसठ होता है, इसमें नौ ऐड करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, तीन सौ सत्तर मिल जाएगा। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, उन्नीस, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। सभी को समझ में आ रहा होगा। इस बार analogy के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछे गए हैं, किसी शिफ्ट में तो चार क्वेश्चन भी पूछे गए हैं। तो इस क्वेश्चन को करते हैं, तेरह से एक सौ तीस है, पंद्रह का एक सौ अस्सी है, पंद्रह और बारह का मल्टीप्लाई एक सौ अस्सी होता है, मुझे ये भी नज़र आ रहा है, ठीक है। तो तेरह और दस का एक सौ तीस हो गया, तो इस तरीके से भी कर सकते हैं। बाकी हम यहाँ पे स्क्वायर से भी जा सकते हैं, अगर स्क्वायर से देखेंगे तो तेरह के नज़दीक जो स्क्वायर होता है वो इलेवन का मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। आप देखोगे तेरह इंटू दस कितना होता है, एक सौ तीस होता है। तो आप देखोगे तेरह इंटू दस एक सौ तीस है, तो आप कहोगे यहाँ से तीन कम से मल्टीप्लाई किया है। इसी तरीके से पंद्रह इंटू बारह कितना होता है, पंद्रह इंटू बारह आपका एक सौ अस्सी होता है, ठीक है। यहाँ से तीन तीन कम से मल्टीप्लाई किया, तो यहाँ पर आप सत्ताईस को तीन कम से मल्टीप्लाई करोगे तो कितने से मल्टीप्लाई करोगे, चौबीस से। तो आप देखोगे सत चक्को अट्ठाईस हो गया, ठीक है। यहाँ पे आठ आ रहा है, इसे आप मल्टीप्लाई करके देखेंगे, ठीक है, सत्ताईस और चौबीस आठ आ गया, चौबीस दूनी अड़तालीस, तो अड़तालीस यहाँ पे चौंसठ आ जाएगा, छः सौ अड़तालीस आ रहा है। तो इसका आंसर आपका क्या आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा, छः सौ अड़तालीस। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे आप और क्या हो सकता है, स्क्वायर करके भी आप जा सकते हैं। स्क्वायर करके जाएंगे तो आपको इसके नज़दीक जाना पड़ेगा। कैसे आप जा सकते हैं, तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन होता है, ठीक है, ऐसे भी बोल सकते हैं। तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन होता है और इसमें से आप थर्टी नाइन माइनस करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, एक सौ तीस। अब ये थर्टी नाइन कैसे आया, आप ये बोल सकते हैं तेरह तिया उनचालीस होगा। इसी तरह आप देखो पंद्रह का स्क्वायर करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, दो सौ पच्चीस मिलेगा। दो सौ पच्चीस में से आप पंद्रह का तीन गुना पैंतालीस माइनस करेंगे तो आप देखोगे पाँच में से पाँच जीरो, बाईस में से चार अट्ठारह, एक सौ अस्सी मिल गया। तो ये क्या है, पंद्रह का तीन गुना, ठीक है, इस तरीके से आप बोल सकते हैं। तो सत्ताईस का क्या होगा, सत्ताईस का आपका जो होता है, सत्ताईस का स्क्वायर आपका होता है सात सौ उनतीस, सत्ताईस का स्क्वायर सात सौ उनतीस होता है और सत्ताईस का तीन गुना माइनस करना है तो इक्यासी माइनस करोगे, नौ में से एक आठ और बारह में से आठ चार और छः, छः सौ अड़तालीस आ गया। तो आप स्क्वायर करके भी इस तरीके से भी आप जा सकते हो, ठीक है। तो छः सौ अड़तालीस इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट देखें, चौंसठ का तीन सौ बीस है, बाईस का एक सौ दस है, तो बाईस का पाँच बार मल्टीप्लाई करते तो एक सौ दस हो जाता है। तो चौंसठ को पाँच बार मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच को बीस, पाँच छक्का तीस, दो बत्तीस, पाँच बार मल्टीप्लाई करने में तो यहाँ पे कितना होना चाहिए, चौदह। चौदह को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, चौदह पंचे सत्तर आ जाएगा, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन होगा, आसान है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, चौबीस का माइनस एक सौ बयानबे है, माइनस इकतीस का दो सौ अड़तालीस है। फिर आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करके देख लें, अगर आप चौबीस को माइनस आठ से मल्टीप्लाई करते हैं तो आप देखोगे आठ चौको बत्तीस की दो, आपका तीन, आठ दूनी सोलह और तीन उन्नीस हो गया। इकतीस को आप माइनस आठ से मल्टीप्लाई करते हैं तो आप देखोगे आठ कम आठ, आठ तीन चौबीस और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो अब माइनस अट्ठारह को आठ से मल्टीप्लाई करोगे माइनस आठ से तो आपका कितना हो जाएगा, अट्ठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस प्लस का आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। ठीक है, समझ में आ रहा होगा सभी को। ठीक है, पैटर्न आप देख सकते हो, यही पैटर्न पहले भी आए हुए हैं, ऐसा नहीं है कोई नया पैटर्न यहाँ पे आपको दिखेगा। आप अगर लेटेस्ट क्वेश्चन करते हो तो वही पैटर्न आपको नजर आएंगे। अब नौ का सत्रह है, बाईस का आपको बताना है, तीस का फिफ्टी नाइन है। तो यहाँ पे आप कैसे करेंगे, नौ दूनी अट्ठारह माइनस एक सत्रह होता है, ठीक है, नंबर के नज़दीक नौ दूनी अट्ठारह माइनस एक सत्रह हो गया। इसी तरह आप देखोगे तीस दूनी साठ माइनस एक फिफ्टी नाइन हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे आपका क्या होगा, बाईस दूनी चौवालीस, बाईस दूनी चौवालीस माइनस एक कितना हो जाएगा, फोर्टी थ्री, आसान है, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, चार का इकतीस है, सात का दो सौ तेईस है और छः का आपको बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से आप जाएंगे। अगर चार और इकतीस के बीच में आप गैप देखते हैं तो आपको कितने का मिलेगा, सत्ताईस का मिलेगा, जो कि क्या है, तीन का क्यूब है। ठीक है, यानी कि चार से एक का कम का क्यूब है। और सात से अगर आप दो सौ तेईस में जाते हैं तो आप बोलोगे यहाँ पे डिफरेंस कितना है, दो सौ सोलह का, दो सौ सोलह प्लस सात दो सौ तेईस होता है, तो आप कहेंगे ये किसका है, ये आपका छः का क्यूब है, सात से एक कम का क्यूब है। तो नेक्स्ट में आपको छः से जाना है, तो आपको पता है यहाँ पे क्या ऐड करना है, छः से एक कम का क्यूब, छः से एक कम क्या होता है, पाँच, पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस आप यहाँ पे ऐड करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, एक सौ पच्चीस ऐड करोगे तो आपको मिल जाएगा वन थर्टी वन मिल जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, सभी को समझ में आ गया किस तरीके से आपको करना है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें, नौ का एक सौ छब्बीस है, इक्कीस का दो सौ चौरानबे है, तो आपको पता है नौ का मल्टीपल, ठीक है, एक सौ छब्बीस क्या होता है, चौदह नब्बे एक सौ छब्बीस होता है, तो आप ये बोल सकते हैं नौ को चौदह से मल्टीप्लाई करें तो आपको वन ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। इसी तरह आप देखो इक्कीस को अगर आप चौदह से मल्टीप्लाई करते हैं, इक्कीस को चौदह से मल्टीप्लाई करते हैं, चौदह एकम चौदह की चार, एक चौदह दूनी अट्ठाईस, एक उनतीस, दो सौ चौरानबे आ जा रहा है। तो सेम यहाँ पे आप करेंगे, एक्स मान लिए, एक्स को चौदह से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सौ अड़तीस आना चाहिए, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, चौदह से डिवाइड, चौदह एकम चौदह और चौदह सत्ते अट्ठानबे, सत्रह आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। ठीक है, सभी को समझ में आ रहा होगा, ऐसे ही आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
पाँच का पैंतीस है, नौ का आपको बताना है, चौदह का दो सौ चौबीस। अब ये नंबर देखते ही ना पाँच सत्ते पैंतीस तो आप बोल सकते हो, लेकिन चौसत्ते अट्ठानबे होता है। लेकिन आपको यहाँ पे नंबर देखते ही ये नंबर देखो, ये जो नंबर है ये आपके स्क्वायर के आसपास है। आप देखोगे ये आपका पैंतीस जो है छत्तीस के आसपास है, तो आप कहोगे पाँच में एक जोड़ा उसका स्क्वायर किया माइनस वन कर दिया तो आपको पैंतीस मिल गया। पाँच एक छः, छः का स्क्वायर छत्तीस माइनस एक पैंतीस। सेम आप यहाँ पे देखोगे चौदह में एक जोड़ा पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस माइनस एक करोगे दो सौ चौबीस मिल गया। सेम यहाँ पे आप करोगे नौ में एक जोड़ोगे दस आएगा, दस का स्क्वायर माइनस वन करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा नाइन्टी नाइन, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन आंसर हो जाएगा। ठीक है, सभी को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सेवन का इकहत्तर है, तेरह का दो सौ नौ है, सोलह का आपको बताना है। इस टाइप का क्वेश्चन अभी अभी हमने आगे भी किया था शायद, ठीक है, जहाँ पे हमने देखा था दस सत्ते सत्तर प्लस एक इकहत्तर हो गया। ठीक है, ऐसे करके देख लेते हैं। सात को दस से मल्टीप्लाई किया तो हमें सत्तर मिला, सत्तर में एक जोड़ा तो इकहत्तर आ गया। ठीक है, तो सात को दस से क्यों किया, प्लस तीन करके किया। इसी तरह अगर हम तेरह में प्लस तीन करते हैं तो सोलह से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका हो जाएगा सोलह तिया अड़तालीस, आठ चार सोलह एकम सोलह चार बीस, दो सौ आठ में एक जोड़ेंगे दो सौ नौ मिल गया। तो यहाँ भी हम करेंगे सोलह में तीन ऐड करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा उन्नीस, उन्नीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा चार ग्यारह उन्नीस और ग्यारह आपका कितना हो जाता है तीन सौ चार, तीन सौ चार में एक जोड़ेंगे तो तीन सौ पाँच मिल गया। इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। या आप स्क्वायर से भी जा सकते हैं। स्क्वायर से आप जाएंगे तो आप बोलोगे कितना, अगर हम देखें इकहत्तर के आसपास स्क्वायर क्या होता है, इकहत्तर के आसपास होता है आठ का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर होता है तो आठ का स्क्वायर का मतलब हो गया कि आठ अट्ठा चौंसठ। तो हमने क्या किया, आप ये बोल सकते हो इकहत्तर का स्क्वायर, तो सात में एक जोड़ा इसका स्क्वायर किया तो कितना आ गया चौंसठ आ गया, और चौंसठ में हमने यही नंबर सात ऐड कर दिया तो हमें इकहत्तर मिल गया। इसी तरह तेरह में एक जोड़ेंगे तो आपको कितना मिलेगा, तेरह में एक जोड़ेंगे चौदह मिलेगा, चौदह का स्क्वायर one ninety six, one ninety six में आप कितना ऐड करोगे यही नंबर तेरह, यहाँ हमने सात ऐड किया था ना, यहाँ हम तेरह ऐड करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा छः तीन नौ और नौ एक उन्नीस और एक बीस, दो सौ नौ मिल गया। आप इस तरीके से करें, ठीक है, स्क्वायर वाला। और कहीं भी अगर आपको प्रायोरिटी आपको ऐसे ही देनी है, जैसे प्राइम नंबर फिर स्क्वायर क्यूब, ठीक है, फिर उसके नीचे मल्टीप्लाई इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आगे आप देखोगे सोलह में एक जोड़ोगे तो आपको कितना मिल जाएगा सत्रह मिलेगा। सत्रह का स्क्वायर कितना होता है टू एट्टी नाइन, और इसमें हमने जोड़ना कितना है सोलह, तो सोलह जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा आपका तीन सौ पाँच आ जाएगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सत्ताईस के बाद ये अट्ठाईस हो गया, ये उनतीस है। अब यहाँ पे देखो ग्यारह का तेरह सौ नौ है, पंद्रह का तैंतीस पैंतालीस है, तो सीधे सीधे आप देख सकते हो बहुत बड़ा नंबर है और क्यूब के आसपास है। अगर आप देखोगे ग्यारह का क्यूब कितना होता है, ग्यारह का क्यूब आप देखोगे तेरह सौ इकतीस होता है। तेरह सौ इकतीस तेरह सौ नौ चाहिए तो यहाँ से बाईस माइनस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, आपको तेरह सौ नौ मिल गया। अब ये बाईस कहाँ से आया, आप ये बोल सकते हो कि ग्यारह का डबल कर गया किया माइनस, ठीक है। इसी प्रकार आप देखोगे पंद्रह का क्यूब करोगे तो पंद्रह का क्यूब तैंतीस पिछहत्तर होता है, तैंतीस पिछहत्तर में से आप पंद्रह का डबल माइनस करोगे, तीस माइनस करोगे, ठीक है। जैसे हमने इलेवन का डबल किया तो तीस माइनस करोगे तो आपको कितना मिल जाएगा, तैंतीस, यहाँ पे तैंतीस पैंतालीस मिल जाएगा, ठीक है, आप देख सकते हो। और सेम हम यहाँ पे करेंगे सात का क्यूब, सात का क्यूब कितना होता है, तीन सौ तैंतालीस होता है, और माइनस क्या करना है, सात का डबल, यानी कि सात का डबल कितना होता है, चौदह, चौदह माइनस करोगे तो आपको कितना मिल जाएगा, तो आप देखोगे तेरह में से चार गया नौ, तो आपको यहाँ पे तीन सौ उनतीस मिल जाएगा, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सभी को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पाँच का सात है दो सौ इकहत्तर आपको यहाँ पे बताना है, बाईस का चार सौ छियासठ है, तो इसे आप कैसे करेंगे आपको बताना है, ठीक है। आप देखेंगे कैसे हो सकता है, अगर हम देखें बाईस का स्क्वायर, यहाँ पे हम देखेंगे बाईस का स्क्वायर चार सौ चौरासी होता है, ठीक है। चार सौ चौरासी में से अगर हम चार सौ छियासठ जाना है तो चौदह चार अट्ठारह माइनस करेंगे तो चार सौ छियासठ हो जाएगा। इसी प्रकार पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस में से अट्ठारह माइनस करेंगे तो सात हो जाएगा। तो हाँ ये हो गया। आप देखोगे पाँच का स्क्वायर किया तो पच्चीस आया, पच्चीस में से अट्ठारह माइनस किया सात आ गया। इसी तरह आप देखोगे बाईस का स्क्वायर करोगे चार सौ चौरासी, चार सौ चौरासी में से अट्ठारह माइनस करोगे तो आपको चार सौ छियासठ मिल जाएगा। तो सेम आप यहाँ पे देखोगे एक्स मान सकते हो दो सौ इकहत्तर है, और दो सौ इकहत्तर में आपको यहाँ पे क्या करना है, ठीक है, फिर आप देखोगे यहाँ पे इसमें अट्ठारह जोड़ लोगे तो टू एट्टी नाइन होना चाहिए, यानी कि सत्रह होना चाहिए। तो सत्रह का स्क्वायर करोगे तो आपको क्या मिलेगा, टू एट्टी नाइन, और सेम प्रोसेस में यहाँ पे अट्ठारह माइनस करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, नौ में से आठ एक, आठ में से एक सात और दो, दो सौ इकहत्तर मिल गया। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन, या आप एक्स मान के भी इसे कर सकते हैं। आप यहाँ पे मान लेंगे ये एक्स स्क्वायर है, और एक्स स्क्वायर के बाद आपका यहाँ पे क्या आना है, एक्स स्क्वायर के बाद आपका यहाँ पे दो सौ इकहत्तर है, दो सौ इकहत्तर में प्लस अठारह कर लेंगे और फिर उसका अंडर रूट कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखो बारह का वन थर्टी नाइन है और आपको अट्ठारह का तीन सौ उन्नीस है, तो स्क्वायर के आसपास देखते हैं। बारह का स्क्वायर कितना होता है, वन फोर्टी फोर है, उसके आसपास ही है। वन फोर्टी फोर में से आपने फाइव माइनस किया तो वन थर्टी नाइन मिला। इसी प्रकार अट्ठारह का स्क्वायर क्या होता है, तीन सौ चौबीस होता है, तीन सौ चौबीस में से फाइव माइनस किया तो तीन सौ उन्नीस मिल गया। और सेम यहाँ पे सात का स्क्वायर करेंगे तो सात का स्क्वायर उनपचास होता है, फाइव माइनस करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, फोर्टी फोर मिल जाएगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसे देखें, पाँच का एक सौ सत्रह है, छः का दो सौ आठ है, आठ का बताना है। अब इस क्वेश्चन को आप जरूर करके बताएं, इससे पता भी चलेगा कि आप लास्ट तक देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं, ठीक है। आसान क्वेश्चन है, आपको जरूर देखना है। स्क्वायर क्यूब के आसपास तो नंबर नहीं है, आपको दिख भी रहा होगा स्क्वायर क्यूब के आसपास नंबर है, फिर कितना माइनस करना है ये आपको देखना है। इसका आंसर आपको बताना है, इसका आंसर आपका क्या होगा, ठीक है। कमेंट में ज़रूर करके बताना है और वीडियो को शेयर ज़रूर करें, लाइक करें। इस वीडियो को यहीं पर समाप्त।